ये Class-10th की एक्सरसाइज Ex-8.3 का क्वेश्चन नंबर सेवन है। क्वेश्चन में हमसे बोला गया है express sine 67 degree plus cos 75 degree in term of trigonometric ratios of angle between 0 degree and 45 degree. तो क्वेश्चन में अगर हम देखते हैं तो हमें यहाँ पर साइन 67 डिग्री और कोस 75 डिग्री गिवन है। तो हमें क्या करना है, हमें जो एंगल है 67 डिग्री और 75 डिग्री, इन एंगल्स को कन्वर्ट करके इनके साथ 0 और 45 के बीच वाले एंगल को यहाँ पर रखना है, ठीक है। तो देखिए एक बात, आप जब भी इस तरह के क्वेश्चन को हमें सॉल्व करना होता है तो हम क्या करते हैं, देखिए साइन को आप ऐसे ही रखें। अगर आप 67 को लिखना चाहें 90 माइनस ट्वेंटी थ्री तो लिख सकते हैं, प्लस अगर आप कोस को ऐसी रखें और 75 को अगर आप लिखना चाहें 90 माइनस फिफ्टीन तो लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए आपको ये मालूम है कि साइन 90 माइनस थीटा जो होता है वो क्या होता है, कोस थीटा होता है। 90 में से जो भी चीज़ माइनस होती है वो थीटा होता है। तो यहाँ पर 90 माइनस थीटा क्या होता है, कोस थीटा। तो साइन 90 माइनस थीटा, तो यहाँ पर थीटा क्या है, 23, तो ये क्या आ जाएगा, साइन का क्या हो जाएगा, कोस 23 डिग्री, ठीक है। अब प्लस कोस 90 माइनस थीटा क्या होता है, कोस 90 माइनस थीटा जो होता है वो क्या होता है, साइन थीटा। तो अब आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, cos 90 minus theta, theta यहाँ पे क्या है 15, तो कोस का क्या हो जाएगा साइन, और ये और ये 15 डिग्री, ठीक है। तो अगर हम देखते हैं तो जो एंगल आ चुके हैं 23 और 15 डिग्री, ये दोनों के दोनों 0 और 45 के बीच के एंगल होते हैं, यही इसका आंसर हो जाएगा।